Good morning everyone, welcome to Exam Orbit classes. आज है 27 जून और आज के सेशन में 27 जून से संबंधित Current Affairs के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आप सभी के लिए एक सवाल है जिसका आंसर आपको करना है कमेंट्स बॉक्स में। किस केंद्रीय मंत्रालय ने ओशन रिंग ऑफ योगा विशेष कार्यक्रम का आयोजन किया है? आयुष मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय, खेल मंत्रालय या फिर विदेश मंत्रालय? इस सवाल का आंसर आपको मिलेगा क्लास के लास्ट में और जिनको आंसर पता है वो लिखेंगे कमेंट्स बॉक्स में। तो सेशन को स्टार्ट करते हैं और आज की क्लास का पहला सवाल, असम की पहली अंडर वाटर सुरंग किस नदी के नीचे बनेगी? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे ये जो अंडर वाटर सुरंग है ये ब्रह्मपुत्र नदी के नीचे बनाई जाएगी। कहाँ पर बनने वाली है? तो ब्रह्मपुत्र नदी के नीचे यह सुरंग बनाई जाएगी, जिसकी घोषणा हाल ही में असम के मुख्यमंत्री यानी कि हिमंत विश्व शर्मा जी के द्वारा की गई है। और ये सुरंग आपस में किसे जोड़ेगी? तो नु-, नुमालीगढ़ को गोहपुर से जोड़ेगी, जैसा कि आप सभी इस मैप के माध्यम से समझ सकते हैं। देखिए ये है नीचे ब्रह्मपुत्र नदी और ये गोहपुर को नुमालीगढ़ से जोड़ेगी, यानी कि असम की ये पहली अंडर वाटर सुरंग होगी। ठीक है, और ब्रह्मपुत्र नदी के नीचे से बनाया जा रहा है। और इसके बाद याद रखेंगे पूर्वोत्तर भारत में ब्रह्मपुत्र नदी के नीचे पहली रेल सड़क सुरंग भी होगी ये। ठीक है, अब डिस्कस कर लेते हैं आगे ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में। देखिए क्वेश्चन यहाँ से बनेगा करंट प्लस ज्योग्राफी का। ठीक है, तो ब्रह्मपुत्र नदी से किस प्रकार के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं? पहला तो पूछा जाएगा कि इसका उद्गम कहाँ से होता है, या फिर पूछ लिया जाएगा कि ये कहाँ पर अपना जल गिराती है, इसकी प्रमुख सहायक नदियाँ कौन-कौन सी हैं। तो एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। जैसे जो ब्रह्मपुत्र नदी है ये तिब्बत में चेमा युंगडुंग हिमनद से निकलती है। ठीक है, इसके बाद ये अरुणाचल प्रदेश में यानी कि भारत में प्रवेश करती है, तब हम इसे दिहांग के नाम से जानते हैं। फ्रेंड्स याद रखेंगे जैसे ही ये अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है तो इसे हम क्या कहते हैं? दिहांग कहते हैं। इसके बाद जैसे ही ये असम में प्रवेश करती है तब हम इसे ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से जानते हैं। और ये कहाँ पर अपना जल गिराती है? तो बंगाल की खाड़ी में बांग्लादेश होते हुए। बांग्लादेश में इसे किस नाम से जानते हैं? तो जमुना के नाम से जाना जाता है ब्रह्मपुत्र नदी को। और यहाँ से आप देखेंगे गंगा, गंगा जैसे ही बांग्लादेश में प्रवेश करेगी तो इसे हम कहेंगे पद्मा। पद्मा और जमुना की जो संयुक्त धारा है आगे चलकर ये अपना जल कहाँ पर गिना गिराती हैं? तो याद रखना है बंगाल की खाड़ी में, जो कि हम मेघना के नाम से जानते हैं। इसकी प्रमुख सहायक नदियों में याद रखेंगे सुबनसिरी, सुबनसिरी के बाद लोहित, धनसिरी, मानस, संकोच और इसके अलावा एक महत्वपूर्ण सहायक है तीस्ता, जो कि कहाँ से निकलती है? जेमू ग्लेशियर। जेमू ग्लेशियर यानी कि सिक्किम से इसका उद्गम होता है और ये महत्वपूर्ण सहायक नदी है ब्रह्मपुत्र की। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो कि आपको याद रखने हैं ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में। ये हम अभी डिस्कस कर ही चुके हैं सारा।
अब डिस्कस कर लेते हैं लेटेस्ट Current Affairs में कुछ एक्स्ट्रा जानकारी। खबरों में रहा दीपोर बील वेटलैंड कहाँ पर है? तो फ्रेंड्स, ये असम में मीठे पानी की सबसे बड़ी झीलों में से एक है और बर्ड लाइफ इंटरनेशनल द्वारा घोषित एक महत्वपूर्ण पक्षी क्षेत्र है और ये काफ़ी सुर्खियों में भी रहा था। किसने असम की बाढ़ प्रबंधन परियोजना के लिए 108 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? तो ये वर्ल्ड बैंक के द्वारा दी गई है। मैप में आप सभी असम की लोकेशन देख सकते हैं। असम की जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है वो किन देशों के साथ लगती है? तो भूटान के साथ लगती है और बांग्लादेश के साथ लगती है। बांग्लादेश के साथ असम दो बार सीमा बनाता है, एक यहाँ से और एक यहाँ से, ठीक है, याद रखेंगे दो बार सीमा बनाता है असम बांग्लादेश के साथ। असम के कुछ प्रमुख नेशनल पार्क हैं जो कि अक्सर एग्जाम में देखने को मिलते हैं। Raimona national park, Manas, Orang, Nameri, Deepor Beel, Kaziranga जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है, डिब्रू साइखोवा और दिहाई पटकाई, ये सभी नेशनल पार्क आपको कहाँ देखने को मिलेंगे? तो असम में देखने को मिलेंगे। अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप सभी को क्लास का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल जाएगा। साथ ही में इस क्लास की जो पीडीएफ है वो बाद में आप सभी को टेलीग्राम चैनल पर ईजिली मिल जाएगी। टेलीग्राम पर जाकर एग्जाम ऑर्बिट क्लासेस से लोगो आपको दिखाई देगा। जिसने भी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है ज्वाइन कर लीजिए, और अब अगर अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है तो एक बार लाइक कर दीजिए। अगला सवाल, केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने बंगाल की खाड़ी में कलेगनार पेन स्मारक के लिए किस राज्य सरकार को मंजूरी दे दी है? तो फ्रेंड्स ये स्मारक बनेगा तमिलनाडु, ठीक है, तमिलनाडु को मंजूरी दे दी गई है और इस स्मारक जो बनेगा वो बंगाल की खाड़ी में बनेगा। कहाँ पर बनेगा? तो याद रखेंगे बंगाल की खाड़ी में बनाया जाएगा। डिस्कस कर लेते हैं आगे इस स्मारक के बारे में कि आखिर ये है क्या। तो देखिए, डॉक्टर कलेगनार पेन स्मारक एक प्रस्तावित अपतटीय स्मारक है और यह तमिलनाडु के पूर्व मुख्यमंत्री जिनका नाम है एम करुणानिधि को समर्पित है। ये जो एम करुणानिधि है ना, ये काफ़ी प्रसिद्ध लेखक, कवि और वक्ता थे, इसलिए इन्हें कलेनार यानी कि कलाकार के नाम से जाना जाता था और इन्हीं के नाम पर बंगाल की खाड़ी में यह स्मारक बनाया जाएगा। स्मारक तमिल साहित्य, संस्कृति और उनकी राजनीतिक विरासत में उनके योगदान का प्रतीक होगा। ठीक है, तो इसकी मंजूरी मिल चुकी है तमिलनाडु गवर्नमेंट को। आगे डिस्कस कर लेते हैं तमिलनाडु के बारे में। तो मैप में आप सभी लोकेशन देखेंगे। सीमा किन राज्यों से लगती है? केरल, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश से लगती है। सेवराई और जाबदी पहाड़ियाँ, ये काफ़ी प्रसिद्ध पहाड़ियाँ हैं और ये दोनों ही पहाड़ियाँ आपको तमिलनाडु में देखने को मिलेंगी।
इसके अलावा याद रखेंगे कि तमिलनाडु में नीलगिरी की पहाड़ी पर डोडा जनजाति पाई जाती है, सॉरी टोडा। नीलगिरी की सबसे ऊंची जो चोटी है वो डोडा बेटा है। कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र ये रूस तमिलनाडु में है और रूस के सहयोग से इसे विकसित किया गया। लौटते मानसून से वर्षा किस तट पर होती है? कोरोमंडल तट पर। दक्षिण भारत का मैनचेस्टर किसे कहते हैं? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे तमिलनाडु के कोयम्बटूर को कहा जाता है। तमिलनाडु राज्य नृत्य कौन सा है? तो भरतनाट्यम है। जल्लीकट्टू और पोंगल जो फेस्टिवल हैं ये तमिलनाडु में मनाए जाते हैं। भारत का इक्यावनवा जो टाइगर रिजर्व है इसका नाम है श्री बिल्लुपुथर मेघामलाई और ये कहाँ पर है? तमिलनाडु में। श्री बृहदेश्वर मंदिर जो कि यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल है, ये भी आपको तमिलनाडु में देखने को मिलेगा। अब आप मुझे बताएंगे कि बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? पेंगल पाथु काप्टू थिट्टम जो कि महिला सुरक्षा योजना है, ये एक नई योजना है जिसकी शुरुआत तमिलनाडु गवर्नमेंट के द्वारा की गई है। किस राज्य ने पाँच पाँच लाख एकड़ जमीन में डीएसआर विधि द्वारा धान की बुवाई का लक्ष्य रखा? पंजाब। किस राज्य सरकार द्वारा एकीकृत जल संसाधन कार्य योजना 2023-25 को 25 का उद्घाटन किया गया? हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा। किस राज्य सरकार द्वारा पाँच साल के लिए मिलेट मिशन शुरू किया जाएगा या लागू किया जाएगा? तो आप सभी याद रखेंगे तमिलनाडु गवर्नमेंट के द्वारा। अगला सवाल, शंकर महादेवन को किस देश में डॉक्टरेट की जो मानद उपाधि है ये मिली है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, ब्रिटेन में इन्हें मानद उपाधि से सम्मानित किया गया है। बात कर लेते हैं यूके की। तो मैप में आप सभी लोकेशन देख सकते हैं। यूके जो कि उत्तर पश्चिमी यूरोप में स्थित एक द्वीप राष्ट्र है। चार देश शामिल हैं इसमें, इंग्लैंड, स्कॉटलैंड, वेल्स और उत्तरी आयरलैंड। राजधानी लंदन है। वर्तमान में पीएम ऋषि सुनक हैं और सम्राट यहाँ के कौन हैं? तो चार्ल्स तृतीय हैं। अगला सवाल, किस राज्य सरकार ने कानूनी सहायता रक्षा परामर्श प्रणाली लॉन्च की है? तो कानूनी सहायता रक्षा परामर्श जो प्रणाली है ये उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च की गई है। डिस्कस करेंगे इसके बारे में। तो देखिए, उत्तर प्रदेश सरकार ने कानूनी सहायता रक्षा परामर्श प्रणाली लॉन्च की। यह कार्यक्रम दो वर्षों तक प्रभावी रहेगा। इसका जो लक्ष्य है वो ज़रूरतमंदों को विशेषकर आपराधिक मामलों में मुफ्त कानूनी सहायता प्रदान करना है। ये इसका महत्वपूर्ण लक्ष्य है। आगे डिस्कस कर लेते हैं लेटेस्ट Current Affairs में। जैसे शंघाई सहयोग संगठन मिलेट्स फूड फेस्टिवल का जो आयोजन है ये कहाँ पर किया गया? मुंबई, महाराष्ट्र में। सार्वजनिक परिवहन वाले दुनिया के सबसे अच्छे शहरों की सूची में किस शहर को जगह मिली है? मुंबई को। हिमाचल प्रदेश ने कृषि और पशुपालन संबंधित कौन सी योजना शुरू की? संजीवनी परियोजना। महिला प्रीमियर लीग 2023 किसने जीती है? तो मुंबई इंडियंस ने जीती है।
अगला सवाल, क्यारिकोस मित्सोटाकिस किस देश के नए पीएम चुने गए हैं? तो सबसे पहले आप सभी ने पिक में देख लीजिए, और ये नए पीएम चुने गए हैं कहाँ के? ग्रीस के, यानी कि फिर से पीएम इन्हें चुन लिया गया है। तो ग्रीस की लोकेशन आप सभी मैप में देखेंगे, यूरोप महाद्वीप में स्थित एक देश है। देखिए ये है ग्रीस। ग्रीस के बारे में क्या-क्या याद रखेंगे? तो ग्रीस बाल्कन प्रायद्वीप का सबसे दक्षिणी देश है और ग्रीस में 2000 से अधिक द्वीप हैं, जिनमें से लगभग 170 द्वीप बसे हुए हैं। यहाँ के जो वर्तमान में प्रेसिडेंट हैं इनका नाम है कैतेरीना, और जो प्रधानमंत्री बन गए हैं पह-, पहले भी थे और फिर से इन्हें चुना गया है, तो क्यारिकोस है, ठीक है। राजधानी एथेंस है और मुद्रा यहाँ की है यूरो। अगला सवाल, रणविजय अभ्यास किसने आयोजित किया है? तो रणविजय जो अभ्यास है इसका आयोजन भारतीय वायुसेना के द्वारा किया गया है। किसने किया है? तो भारतीय वायुसेना ने किया है। डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में। तो देखिए, भारतीय वायुसेना ने हाल ही में एकीकृत युद्ध खेलों की एक श्रृंखला रणविजय अभ्यास आय का आयोजन किया, जिसका जो उद्देश्य है वो एस यू थर्टी जैसे लड़ाकू विमानों को शामिल करते हुए दिन और रात के संचालन के माध्यम से लड़ाकू पायलटों के कौशल को बढ़ाना है। तो आपको तो बस इतना याद रखना है कि इस अभ्यास का आयोजन किसने किया था। कुछ महत्वपूर्ण अभ्यास हैं जिनके बारे में जान लेते हैं। भारत, संयुक्त अरब अमीरात और किस देश ने समुद्री साझेदारी अभ्यास का पहला संस्करण या ये कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो आप याद रखेंगे ओमान की खाड़ी में। भारतीय और फ्रांसीसी सेना के बीच पहला संयुक्त सैन्य अभ्यास जो कि 2023 में ही आयोजित हुआ है, ये तिरुवनंतपुरम केरल में आयोजित किया गया। द्विपक्षीय वायु अभ्यास जिसका नाम है वीर गार्जियन 2023, ये जापान में हुआ। साइक्लोन फर्स्ट ये मिस्र के साथ किया है भारत ने। भारत अमेरिका अभ्यास तर्कस, इसका आयोजन चेन्नई में किया गया। अगला सवाल, भारतीय महिला युगल जोड़ी जिनका नाम है सुतीर्था मुखर्जी और अयहिका मुखर्जी, निम्न में से कहाँ आयोजित विश्व टेबल टेनिस कंटेनर टूर्नामेंट में इन्होंने यह खिताब अपने नाम कर लिया है? तो ये प्रतियोगिता टूनिस में आयोजित की गई थी। पिक में आप सभी इन्हें देख सकते हैं। और क्वेश्चन बन सकता है कि इनका संबंध किस खेल से है, तो आप सब याद रखेंगे टेबल टेनिस से ये संबंधित हैं। अगला सवाल, एशियाई विकास बैंक किस देश को 400 मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण प्रदान करेगा? तो एशियाई विकास बैंक के द्वारा यह ऋण बांग्लादेश को दिया जाएगा। डिस्कस करेंगे कि आखिर न्यूज़ क्या है। तो एशियाई विकास बैंक ने चट्टोग्राम और कॉक्स बाजार के बीच दोहरी गेज रेलवे के निर्माण के लिए 400 मिलियन डॉलर प्रदान करने के लिए बांग्लादेश सरकार के साथ एक ऋण समझौता पर हस्ताक्षर किए हैं। फ्रेंड्स, इस रेलवे परियोजना का जो मुख्य उद्देश्य है वो बांग्लादेश में व्यापार, निवेश और पर्यटन को बढ़ावा देना है।
जैसे कि यहाँ पर बात की जा रही है कि चटोग्राम चटोग्राम कॉक्स बाजार रेलवे ट्रांस एशियन रेलवे, याद रखेंगे ट्रांस एशियन रेलवे नेटवर्क का हिस्सा है जो कि संयुक्त राष्ट्र के नेतृत्व में एक पहल है। अब डिस्कस कर लेते हैं एशियाई विकास बैंक के बारे में। तो यह एक क्षेत्रीय बहुपक्षीय वित्तीय संस्थान है जो एशिया और प्रशांत क्षेत्र के देशों पर ध्यान केंद्रित करता है। इसकी स्थापना उन्नीस में होती है। इसने 19 दिसंबर 1966 से 31 देश सदस्य 31 सदस्य देशों के साथ कार्य करना शुरू किया था। वर्तमान में इसके सदस्य अड़सठ हैं, जिनमें से उनचास सदस्य एशिया से हैं और प्रशांत क्षेत्र के भीतर से और 19 बाहर से हैं। ठीक है, तो आपको तो बस इतना याद रखना है कुल सदस्य देश कितने हैं, यही क्वेश्चन बन सकता है। इसी के साथ इसमें जो सबसे बड़ा शेयर धारक है वो जापान है। वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, ये नाम महत्वपूर्ण है, याद रखेंगे मासातुशुगु असाकावा। ठीक है, इसका मुख्यालय कहाँ पर है तो मनीला फिलीपींस में है। अगला सवाल, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में नशीली दवाओं के खतरे पर नकेल कसने के लिए ऑपरेशन कवच शुरू किया गया है? तो ऑपरेशन कवच की शुरुआत की है नई दिल्ली में। ठीक है, कहाँ पर की गई है तो नई दिल्ली में की गई है, याद रखेंगे। अगला सवाल, चाइल्ड हेल्पलाइन 1098 को किस हेल्पलाइन के साथ समेकित किया जाएगा? तो फ्रेंड्स इस हेल्पलाइन को 112 यानी कि 112 के साथ समेकित किया जाएगा। डिस्कस करेंगे इस न्यूज़ के बारे में। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने अपनी वन नेशन वन हेल्पलाइन पहल के हिस्से के रूप में चाइल्ड लाइन द्वारा संचालित मौजूदा चाइल्ड हेल्पलाइन 1098 को महिला हेल्पलाइन और आपातकालीन प्रतिक्रिया सहायता प्रणाली 112 के साथ समेकित करने की घोषणा की थी। अरुणाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, लद्दाख, पुडुचेरी, गोवा, दादरा नगर हवेली और दमनदीप, मिजोरम, गुजरात, बिहार इस महीने के अंत तक एकीकृत बाल हेल्पलाइन सेवा शुरू करने जा रहे हैं। क्लास की शुरुआत में जो सवाल मैंने आपसे पूछा था कि किस केंद्रीय मंत्रालय ने ओशन रिंग ऑफ योगा विशेष कार्यक्रम का आयोजन किया, तो फ्रेंड्स इसका आयोजन किया गया था आयुष मंत्रालय के द्वारा। राइट आंसर ऑप्शन ए। कल के सेशन का जल्दी से रिवीजन कर लेते हैं। ऑर्डर ऑफ द नाइल मिस्र का जो सर्वोच्च राजकीय सम्मान है ये किसे मिला है? तो याद रखेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को दिया गया है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने बलिदान स्तंभ के निर्माण का उद्घाटन कहाँ पर किया? श्रीनगर, जम्मू कश्मीर में। किस राज्य में पिचहत्तर गांवों को स्वतंत्रता सेनानियों के नाम से जाना जाएगा? त्रिपुरा में।
विश्व का सबसे बड़ा रामायण जो मंदिर है ये कहाँ पर बनाया जाएगा? तो फ्रेंड्स ये मंदिर बनाया जाएगा बिहार में। किस देश ने रिक्त संपत्ति नवीनीकरण अनुदान योजना की घोषणा की है? तो इस योजना की घोषणा आयरलैंड के द्वारा की गई है। खबरों में रहा हीलियोपोलिस वॉर मेमोरियल किस देश में है? तो फ्रेंड्स ये मेमोरियल आता है मिस्र में। हाल ही में देश के शैक्षणिक संस्थानों में होली और अन्य हिंदू फेस्टिवल के उत्सव पर प्रतिबंध लगा दिया है, तो ये पाकिस्तान के द्वारा लगाया गया। रहने के लिए विश्व में सर्वश्रेष्ठ शहर किसे चुना गया है? तो पहले स्थान पर है ऑस्ट्रिया का वियना, सेकंड पर कोपनहेगन, थर्ड पर मेलबर्न और फोर्थ पर सिडनी। पेटीएम ने स्टार्टअप इकोसिस्टम को बढ़ावा देने हेतु किस राज्य के साथ समझौता किया है? अरुणाचल प्रदेश के साथ। किस भारतीय संस्था ने गूगल और एप्पल को वित्तीय लेन देन के लिए मोबाइल उपकरणों को सुरक्षित करने के लिए प्रेरित किया है? तो ये प्रेरित किया गया था किसके द्वारा? भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा। अमेरिका ने भारत में कितने नए वाणिज्यिक दूतावास खोलने का फैसला किया है? कुल दो दूतावास खोले जाएंगे। अब रिवीजन कर लेते हैं टॉप टेन स्टैटिक जी के क्वेश्चन। दसवीं अनुसूची के संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ी गई बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पिचासी। तुजुक ए बाबरी किस भाषा में लिखी गई? तुर्की भाषा में। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में विधानसभाओं की संरचना के बारे में बताया गया? आर्टिकल 170 में। विकिरण के सभी प्रकारों अल्फा, बीटा और गामा का पता लगाने और की माप के लिए प्रयोग किया जाने वाला उपकरण कौन सा है? Geiger counter. नाइट्रोजन की खोज किसने की थी? डैनियल रदरफोर्ड ने। राष्ट्रीय झंडा फहराते समय सबसे ऊपर कौन सा रंग होता है? केसरी रंग। सुप्रीम कोर्ट ने किस अनुच्छेद के तहत ध्वज फहराने के अधिकार को मौलिक अधिकार के रूप में घोषित किया? आर्टिकल 19 फर्स्ट के तहत। अफ्रीका के दक्षिण पश्चिमी तट पर बहने वाली महासागरीय जलधारा कौन सी है? बेंगुला की जलधारा। किस द्वीप के द्वारा अगलुहास की धारा दो भागों में विभक्त हो जाती है? मेडागास्कर। किस सागर के चारों ओर समुद्री जलधारा प्रवाहित होती है? तो याद रखेंगे सारगैसो सागर के चारों ओर। कल के सेशन में आपसे जो सवाल पूछे गए थे आंसर देख लेते हैं। चक्रवाती तूफान बिपरजॉय नाम किस देश ने रखा? तो उसका सही आंसर था ऑप्शन ए बांग्लादेश। समलैंगिक विवाह की अनुमति देने वाला पहला केंद्रीय यूरोपीय राष्ट्र कौन सा बना है? राइट आंसर था ऑप्शन ए एस्टोनिया।
किस अनुच्छेद में कहा गया कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी? आर्टिकल 75। भारत की सिलिकॉन घाटी किस शहर में स्थित है? राइट आंसर था ऑप्शन डी बेंगलोर। अब आप सभी के लिए कुछ सवाल हैं जिसके आंसर आपको करने हैं कमेंट्स बॉक्स में। पहला सवाल, भारतीय भाषा कार्यक्रम किसने शुरू किया है? अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने ओलंपिक ऑर्डर से किससे सम्मानित किया? सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? हार्मोन द्वारा निर्मित होते हैं। तो इन सभी का आंसर आपको करना है कमेंट्स बॉक्स में। सेशन कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।